Railway pharmacist vacancy 2024 कहने को तो 246 पोस्ट है, बट यहाँ पे किस हिसाब से रीजन वाइज ये पोस्टें बटी हुई है, इस वीडियो लेक्चर में कंप्लीट इस चीज को समझने की कोशिश करेंगे। और आपके रीजन यानी कि हिंदुस्तान में आप किस रीजन से आते हैं और उस रीजन से कितनी वैकेंसी आई है और उस रीजन से अप्लाई करना रहेगा या नहीं, कंप्लीट बात करेंगे इस वीडियो में। Hello everyone, welcome to my channel Amar Sayar Academy. This is Himanshu. आप उस चैनल पे हैं जहां आपको pharma regarding news update, vacancy update, video lecture, study regarding video सब कुछ मिलता है आपको हमारे चैनल Amar Sayar Academy. और अब से आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन डाउनलोड कर सकते हैं जहां Pharmacist Exam की प्रिपरेशन, टेस्ट सीरीज, study material सब कुछ अवेलेबल है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस वीडियो के एंड में इधर की तरफ वीडियो मिलेगा भैया, फुल डिटेल नोटिफिकेशन के बारे में हम बात कर चुके हैं। और जैसा कि मैंने बताया था कि भैया 246 पोस्टें जो है Railway की तरफ से आ रही है। अब हम समझेंगे कि सर ये जो 246 पोस्टें हैं ये अलग-अलग रीजन वाइज कैसे बटी हुई है, पहला सवाल। दूसरा सवाल कि सर यहां पे क्या हमें ईएसआईसी की तरह ही अलग-अलग रीजन वाइज जो मतलब किसी एक रीजन से ही अप्लाई करना पड़ेगा। दूसरा सवाल कि सर यहां पे रीजन वाइज ही कट ऑफ जाएगी। तीसरा सवाल, तो इसको थोड़ा सा समझने की कोशिश करेंगे और आने वाले समय में जो एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे जब से हमें किस हिसाब से डिसीजन लेना है उस पर भी थोड़ी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको बता देता हूं कि सर कौन से रीजन से कितनी वैकेंसी जो है वो आ रखी है। तो यहां पे आप देख पा रहे हैं आरआरबी अहमदाबाद से सिलसिला शुरू होता है जो कि लास्ट में सिलीगुड़ी और सिकंदराबाद तक जो है वो खत्म हो रहा है, मतलब कि एंड में जो है हमारी आरआरबी इस हिसाब से आती है। तो देखिए यहां पे आरआरबी अहमदाबाद की हम बात करें तो 18 पोस्ट जो है वो एंट्री ग्रेड लेवल Pharmacist की है। अब यहां पे देखिए कोई आरआरबी जैसे कि साउथ रीजन में आप देखेंगे तो वहां पे भी 3 सब डिवीजन है, तो सब डिवीजन वाइज भी वैकेंसी आ रखी है, उन तीनों को मैंने जोड़ दिया है। अहमदाबाद की मैं बात करूं तो यहां से Pharmacist की 18 पोस्टें जो है वो आ रही है। प्रयागराज की मैं बात करूं तो 5 पोस्टें आ रही है। सर आरआरबी अजमेर की मैं बात करूं तो 7 पोस्टें आ रही है। सर भोपाल में 6 पोस्टें आ रही है, बिलासपुर में छह आठ पोस्टें आ रही है, बेंगलोर में 27 पोस्टें आ रही है, सर चेन्नई में 31 पोस्टें आ रही है, चंडीगढ़ में 8 पोस्टें आ रही है, गोरखपुर में 7 पोस्टें आ रही है, सर यहां पे गुवाहाटी में 12 पोस्टें आ रही है, जम्मू एंड श्रीनगर में 7 पोस्टें आ रही है, कलकत्ता में 38 पोस्टें आ रही है। और नेक्स्ट यहां पे आप देख पा रहे पा रहे हैं मंडला में 2 पोस्टें आ रही है, मुंबई में 31 पोस्टें आ रही है, मुजफ्फरपुर में 6 पोस्टें, पटना में जो आरआरबी इस बार ये एग्जाम कंडक्ट करवा रहा है वहां पे Pharmacist की ओनली 2 पोस्टें आ रखी है, या रांची में सर 7 पोस्ट है, सिकंदराबाद में सर 8 पोस्ट है और लास्ट में सिलीगुड़ी में आपकी 8 पोस्टें रहने वाली है।
अब यहाँ पे देखिए सीधा सीधा हिसाब है कि सर ये जो चीज है हमें इस हिसाब से समझ में आती है कि जहाँ एप्लीकेशन फॉर्म ज्यादा देखे जाते हैं अक्सर वहाँ फॉर्म भी ज्यादा आते हैं, क्योंकि वहाँ पे चांसेस ज्यादा है। बट ऐसा तो नहीं है कि सर यहाँ पे फॉर्म भी नहीं आते, बिल्कुल फॉर्म आते हैं, बट यहाँ पे पोस्टें जो है वो दो ही आती है। सीधी सी बात है, आप किस आरआरबी जोन से फॉर्म भर रहे हैं उस हिसाब से ही आपकी कट ऑफ जाएगी, क्योंकि पेपर सबके लिए समान होगा, बट लेवल जो है कट ऑफ, मतलब कि कैंडिडेट, यानी कि आप आरआरबी अहमदाबाद से भर रहे हैं, आप आरआरबी मुंबई से भर रहे हैं, तो फाइनली जो कट ऑफ है, स्टूडेंट कितने एप्लीकेशन फॉर्म आते हैं उस हिसाब से उन दोनों रीजन की कट ऑफ जो है जाएगी। अब आपको यहां पे दिमाग लगाना पड़ेगा कि सर मुझे किस हिसाब से किस रीजन में जो है एप्लीकेशन फॉर्म आने वाले समय में डालना है, ठीक है। वो किस हिसाब से सर, सीधी सी बात है, दो चीज यहां पे आप देख सकते हैं। पहली चीज तो आदमी प्रेफरेंस कौन देता है कि सर मेरे घर के नजदीक में कौन सी आरआरबी है, उस हिसाब से मैं डिसाइड करूंगा कि मुझे वहां जाना चाहिए नहीं जाना चाहिए, ठीक है। अब यहां पे मोटे तौर पे अगर आप देखेंगे तो यहां पे आप देख पा रहे देखिए कि लगभग लगभग बेंगलोर में, नेक्स्ट यहां पे कलकत्ता में, चेन्नई में, मुंबई में, है ना, यहां पे 30-31 पोस्टें हैं, बाकी सब जगह 7-8 7-8 पोस्टें रहने वाली जाती है कि सर मुझे एप्लीकेशन फॉर्म कहां से डालना चाहिए, ये मेरी पर्सनल राय है, आप अपने स्व विवेक से ही ये काम कीजिएगा। ध्यान रखिएगा, मैं फुल से बोल रहा हूं कि आप अपने स्व विवेक से ही काम करना है। ये सबके अपने अपने सोचने के तरीके हैं। कोई अपने घर के पास नौकरी लेना चाहता है तो किसी को कहीं भी होगा तो चल जाएगा, बस नौकरी सरकारी होनी चाहिए, ठीक है। तो अपने अपने सोच के क्राइटेरिया है। तो यहां पे आप देख पा रहे हैं कि सर मैं मध्य प्रदेश से हूं, मैं भोपाल से हूं, यहां पे 6 वैकेंसी है, तो क्या मुझे 6 वैकेंसी यहां से भरना चाहिए या फिर मुझे बेंगलोर में 27 वैकेंसी आ रही है वहां पे जाना चाहिए, या फिर मुझे चेन्नई जाना चाहिए। तो लोकेशन वाइज आप देख सकते हैं कि किस हिसाब से जहां पे आपका सिलेक्शन होने की संभावना ज्यादा है। तो देखिए यहां पे अगर मैं आपको क्लियर कट भाषा में बताऊं तो इतना भी वेरिएशन नहीं है कि सर यहां पे 100 वैकेंसी है और वहां पे जस्ट 18 वैकेंसी है, जैसा कि हमें ईएसआईसी में देखने को मिले था। ईएसआई में सीधा सीधा इक्यानवे वैकेंसी दिल्ली में थी, बाकी सब जगह छोटी छोटी वैकेंसी थी। तो ये वाला क्राइटेरिया जो है यहाँ पे इतना लागू नहीं होगा। बस यही आपको समझना है कि कहां से कुछ एप्लीकेशन फॉर्म डालना चाहिए। तो सिंपल सी बात है, मेरा ऐसा सोचना है कि जहां से एप्लीकेशन फॉर्म कम है बट आपकी तैयारी बहुत ही सॉलिड है तो आप कहीं से भी फॉर्म भरेगा, चाहे पोस्टें कम है कोई दिक्कत नहीं है, बट आपकी तैयारी जो है वो एवरेज है, तो आप हो सके कोशिश करिएगा कि ज़्यादा जहां पे वैकेंसी है वहां पे भरिएगा, तो चांस जो है वो बढ़ जाते हैं। सीधा सा कंसेप्ट है, क्योंकि आपने देखा होगा आरआरबी में कई बार हमने देखा है अभी भी रिक्वायरमेंट को लेकर नोटिफिकेशन आते रहते हैं। तो ये जो वैकेंसी, जैसे कि आप यहाँ पे भी देख पा रहे हैं बैकलॉग की वैकेंसी है, इसको लेकर जो है वो क्राइटेरिया बढ़ता चढ़ता रहता है। देखिए सीधी सी बात है, चाहे वो ईएसआईसी हो या फिर Railway हो, अगर आपने सही रीजन से एप्लीकेशन फॉर्म डाला है और वहाँ की कट ऑफ को आप मैच कर पा रहे हैं तो ये कहीं ना कहीं आपके सिलेक्शन का कारण भी बन सकता है, क्योंकि कई बार स्टूडेंट जो है वो एक दो नंबर से रह जाता है। इसलिए हम वेट करेंगे सर एप्लीकेशन फॉर्म का। जब भी एप्लीकेशन फॉर्म आ जाएंगे उस समय मैं आपको गाइड करके प्रॉपर बता दूंगा कि सर एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय हमें किस हिसाब से रीजन सेलेक्ट करना पड़ रहा है। और नेक्स्ट मैंने आपको बताया, सलाह मैंने आपको दे दी, बाकी आपको स्वविवेक से भरना है। और मित्रों जो भी स्टूडेंट Pharmacist Exam की प्रिपरेशन कर रहा है, आप हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे one of the best study material जो आपको Railway, ईएसआईसी सभी Pharmacist Exam में काम आने वाला है, ये study material से आप अपनी तैयारी बहुत ही शानदार कर सकते हैं। वीडियो आप चेक करिएगा, आपको सब कुछ समझ में आ जाएगा कि सर इस study material में मुझे क्या मिलने वाला है, किस हिसाब से रहने वाली है चीजें। अगर आप प्रॉपर वे में तैयारी करना चाहते हैं, एक प्रॉपर study material लेना चाहते हैं जिसमें कि वाकई में वो कंटेंट हो जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है, तो जी हाँ, इस study material को आप ज्वाइन कर सकते हैं, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में है। हमारी मोबाइल एप्लीकेशन पे वो अवेलेबल है। और जैसा कि मैंने आपको बताया, इसके क्लास के रिगार्डिंग, कोर्स कंटेंट के रिगार्डिंग जो है मैं आपको आने वाले समय में जब भी इसके एप्लीकेशन फॉर्म स्टार्ट होंगे तब मैं आपको अपडेट दे दूंगा। हम सभी जानते हैं गवर्नमेंट में स्मार्ट तैयारी के साथ साथ हमें ये भी ध्यान रखना पड़ेगा कि एप्लीकेशन फॉर्म कहाँ से डालने से हमारे सिलेक्शन के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। आने वाले समय में इसके लेटेस्ट सिलेबस को लेकर हम बात करेंगे। इस वीडियो के एंड में हम नॉन फार्मा के बारे में बात कर चुके हैं, वो भी आप वीडियो चेक कर सकते हैं। और सी टू मेडिकल कैटेगरी क्या है इसको लेकर भी आने वाले समय में हम चर्चा करते रहेंगे। आप बने रहिए हमारे चैनल Amar Sayar Academy पे, क्योंकि आप सभी जानते हैं मित्रों, हिंदुस्तान में कहीं से भी Pharmacist की वैकेंसी आ रही है उन सभी की अपडेट आपको जो है हमारे चैनल पे मिलती है। पूरी कोशिश रहती है, क्योंकि इस वैकेंसी का तो बड़ा इंतजार था, साल 2022 से 23 से ट्रैक कर रहे हैं, फाइनली ये नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है और मैं ये डिस्कशन आपके सामने कर रहा हूँ, ये बहुत अच्छी बात है। कैसा लगा इन्फॉर्मेशन जरूर बताएं कमेंट सेक्शन में, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। Keep watching, stay tuned.